हेलो अवरिवन हाव आर यू उमेद है आप सभी ठीक होंगे अपनी रोजमरा की लाइप में हम बहुत सारी खाने पीने की चीजों का इस्तेमाल करते हैं जिसमें कुछ चीजें मारे लिए एल्थी होती हैं और कुछ नुकसान दाइक होती हैं कुछ खाने पीने की चीजे एस से भी होती हैं जो टॉक्सिस हो सकती हैं यानी जैरीली हो सकती हैं किसी किसी केस में तो मोत का कार्मी बन सकती हैं चलिए जानते हैं इन चीजों के बारे में डिटेल से हरा अलू, सबसे पहले है हरा अलू आप सभी ने घर पर देखा होगा या तो अलू पूरा रहा होता है या एक दब्बा होता है हरा जो पार्ट होता है उसमें दो चीजे पाई जाती है पहली है क्लोरोफिल और दूसरी है सोलेनिन ये जो सोलेनिन जो है नियूरो टोक्सिस होता है ये जो सोलेलीन है ये नियूरो टोक्सिस होता है जो जहर का काम करता है यदि इसके ज्यादा मातरा ले ली जाए तो सिर्द़र्थ, वोमेटिंग, इंटरनल ब्लेडिंग, पैरालीज और डेथ भी हो सकती है हरे आलू का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए और यदि आप ले रहे हैं तो हरे आलू को काट कर अलग कर दीजी बचे वे आलू को यूज कर सकते हैं उसमें जैर नहीं होता हरे आलू को ऐसी जगह फेंके जहां कोई जानूर भी नहीं खाई क्योंकि यह बहुत ही जहरिला होता है कुछ केस भी स्टेडी वे हैं इस पर इसमें पाया गया कि 500 गरम फुली ग्रीन आलू खा ले तो एक अच्छे खासे अडल्ट्स की भी डेथ हो सकती है और इसका तो आपको ग्रीन आलू से बचना चाहिए और इसका बिल्कूल भी उप्योग नहीं करना चाहिए थैंक्यू लाइक शेर एंड सस्क्राइब